भिंडी तो आप लोगों ने बहुत बार बनाई खाई होगी, लेकिन बिना तेल के भिंडी आज से पहले ना खाया होगा ना बनाया होगा। तो चलिए आज बनाते हैं oil free bhindi की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रेसिपी, हेल्दी भी टेस्टी भी। हाय फ्रेंड्स, welcome back. सबसे पहले हमें भिंडी को अच्छे से धो लेना है और इस तरह से काट लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डालेंगे जीरा, थोड़ा सा भून लेंगे, बिना तेल का इसे हमें डालना है। प्याज डालेंगे पतला बारीक कटा हुआ एक, और इसे भी लो फ्लेम पर भूनेंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे गर्म पानी ताकि प्याज अच्छे से थोड़ा सा गल जाए। अब इसमें हमें डालना है मसाले, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। भिंडी बनाते वक्त एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, जब भी आप भिंडी लें तो बहुत ही सॉफ्ट लें, छोटी साइज़ वाली लें। मसाले और प्याज अच्छे से भून जाए इसके लिए हमें गर्म पानी डालना है। गैस का फ्लेम लो करना है, इसे ढककर थोड़ी देर पका लेंगे। इसमें हमने बिल्कुल भी तेल नहीं डालना है, इसलिए हम इसमें गर्म पानी का यूज़ कर रहे हैं। अब इसमें डालेंगे एक पतला बारीक कटा हुआ आलू, भिंडी। आप चाहें तो सिर्फ भिंडी भिंडी भी इसमें डाल सकते हैं, आलू ना डालना चाहें तो ना डालें। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो करना है और इसे ढककर रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। कढ़ाई पर अगर भिंडी कढ़ाई पर चिपके तो थोड़ा सा इसमें गर्म पानी की बूंदें डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। oil free bhindi की ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और वेट लॉस वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। 15 से 20 मिनट के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्चा पाउडर और चाट मसाला। चाट मसाला की जगह आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे भिंडी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और कुछ देर इसे ढककर पका लें। बहुत जल्दी भिंडी की सब्ज़ी तैयार हो जाती है, वो भी बिना तेल के। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार ट्राई ज़रूर करें oil free bhindi की रेसिपी। और भी oil free recipes देखने के लिए Cook With Kkamla को Subscribe करें, लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं Cook With Kkamla के नाम से। फुल डिटेल्ड recipes देखने के लिए आप मुझे Facebook page पर फॉलो करें Cook With Kkamla के नाम से। Thank you.